नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel online study with D K में। दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं CTET exam दो हज़ार उन्नीस के लिए Hindi pedagogy के तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए और स्टार्ट करते हैं आज का हमारा हिंदी भाषा शिक्षण शास्त्र के तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का सेट। तो यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे कि आप यदि CTET exam first time दे रहे हैं तो Hindi pedagogy के पंद्रह प्रश्न आते हैं और यहाँ हमने तीस प्रश्नों को शामिल किया है ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न Hindi pedagogy से देखने को मिले। तो चलिए और स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न यहाँ पर है, किसी रचना के बारे में स्वतंत्र राय बनाने का आत्मविश्वास विकसित करने के लिए आवश्यक होता है। तो किसी भी रचना के बारे में स्वतंत्र राय बनाने और आत्मविश्वास विकसित करने के लिए सबसे आवश्यक जो होता है वो होता है भाषा बोध एवं साहित्य बोध। ऑप्शन फोर्थ जो रहेगा ये हमारा यहाँ पर उत्तर रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, बच्चों के लिए अतिरिक्त पठन सामग्री क्यों विकसित की जाती है? तो बच्चों के लिए अतिरिक्त पठन सामग्री जो होती है वो विकसित की जाती है बच्चों की पढ़ने में रुचि जगाने एवं भाषा ज्ञान में वृद्धि के लिए विकसित की जाती है अतिरिक्त पठन सामग्री। ऑप्शन फर्स्ट होगा यहाँ पर हमारा उत्तर। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है। तो उच्च प्राथमिक स्तर की बात यहाँ पर की जा रही है और वहाँ पर भाषा शिक्षण का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या होता है? तो वहाँ पर होता है ऑप्शन फर्स्ट, भाषा की नियमबद्ध प्रकृति को पहचानना। ऑप्शन फर्स्ट होगा यहाँ पर हमारा उत्तर। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं, विभिन्न कार्य क्षेत्रों से जुड़ी प्रयुक्तियों से विद्यार्थियों को परिचित कराया जाना चाहिए। तो इस कथन में प्रयुक्ति से तात्पर्य क्या है? तो यहाँ पर प्रयुक्ति से तात्पर्य रहेगा विशिष्ट भाषा प्रयोग। ऑप्शन सेकेंड जो होगा ये हमारा यहाँ पर उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, भाषा शिक्षण की किस विधि में मातृभाषा को मध्यस्थ नहीं रखा जाता? तो वो नहीं रखा जाता है प्रत्यक्ष विधि में। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पर हमारा उत्तर बनेगा। चलिए अगला प्रश्न है, भाषा शिक्षण के संदर्भ में किसी शिक्षक के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। तो भाषा शिक्षण में के संदर्भ में किसी शिक्षक के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या होता है? तो वहाँ पर होता है भाषा प्रयोग के अधिक से अधिक अवसर प्रदान करना। ऑप्शन सेकंड जो है ये हमारा उत्तर है और ये प्रश्न काफ़ी बार CTET में पूछा भी जा चुका है। चलिए अगला प्रश्न है, भाषा अर्जन के बारे में कौन सा कथन सही है? तो भाषा अर्जन के बारे में कथन जो सही है वो यहाँ पर हमारा रहेगा यह सहज होता है, क्योंकि भाषा अर्जन जो होता है सहज और स्वाभाविक भी होता है। तो ऑप्शन फर्स्ट होगा यहाँ पर हमारा उत्तर। चलिए अगला प्रश्न है, जब शिक्षिका पूछती है कि हम भी सफल होंगे, तो इस वाक्य में भी लगने से अर्थ में क्या अंतर आता है? तो इसका आशय है कि शिक्षिका बच्चों को भाषा की बारीकियां समझाना चाहती है। ऑप्शन सेकंड होगा यहाँ पर इसका उत्तर। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। हिंदी भाषा शिक्षक के रूप में आपके लिए सबसे कम महत्वपूर्ण क्या होगा? तो हिंदी भाषा शिक्षक के रूप में हमारे लिए भाषा प्रयोग की क्षमता का विकास, व्याकरणिक नियमों की जानकारी, भाषा कौशल का ज्ञान होना तो अनिवार्य होता है, पर यहाँ पर संवैधानिक मूल्यों की जानकारी सबसे कम महत्वपूर्ण होगा। ऑप्शन फोर्थ होगा यहाँ पर हमारा उत्तर। चलिए अगला प्रश्न है, साहित्य की किस विधा के शिक्षण में सस्वर पठन सर्वाधिक अपेक्षित होता है? तो ये अपेक्षित होता है ऑप्शन थर्ड यहाँ पर होगा, एकांकी के अंदर। चलिए अगला प्रश्न है, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा में अभिव्यक्ति परखने के लिए आप किस प्रश्न को सर्वाधिक महत्वपूर्ण देंगे? देखिए यहाँ पर हिंदी भाषा में अभिव्यक्ति को परखना है तो किस प्रश्न को सर्वाधिक महत्वपूर्ण समझते हैं? तो यहाँ पर अभिव्यक्ति को परखने के लिए हम मुहावरे, जैसे आंखों पर पर्दा पड़ना, मुहावरे का वाक्य में प्रयोग कीजिए और जब बच्चा इसका वाक्य में प्रयोग करता है तो हम उसकी जो अभिव्यक्ति है भाषा शिक्षण भाषा की, वो इसमें हम परख सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, कक्षा आठ में पढ़ने वाली मंदिनी लिखते समय वर्तनी की कुछ अशुद्धियाँ करती है। यहाँ पर मंदिनी की जगह पर नंदिनी है, थोड़ा सा ये त्रुटिवश हो चुका है लिखने में। तो नंदिनी लिखते समय वर्तनी की अशुद्धियाँ करती है और भाषा शिक्षक के रूप में आप अपनी क्या जिम्मेदारियाँ मानते हैं? तो देखिए वो लिखते समय अशुद्धियाँ जब करती है तो भाषा शिक्षक के रूप में हमारी क्या जिम्मेदारियाँ हो सकती है? तो नंदिनी को ऐसे अवसर प्रदान करना कि वह स्वयं उनमें सुधार करे, और सेकेंड यहाँ पर नंदिनी की अशुद्धियों को काटकर सही करना और उन्हें बीस बीस बार लिखवाना। तो ये तो यहाँ पर बिल्कुल सही नहीं होगा ऑप्शन सेकेंड। थर्ड है नंदिनी को समझना समझाना कि वर्तनी की अशुद्धियाँ करने पर उसके अंक काटे जाएंगे। तो यहाँ पर उसके अंदर उतना सुधार शायद उसके अंदर नहीं हो सकता है। और फोर्थ है यहाँ पर नंदिनी को समझाना कि वर्तनी की अशुद्धि ही लिख लेखन का सशक्त पहलू है, शुद्धता ही लेखन का सशक्त पहलू है। तो देखिए यहाँ पर हमें उसकी त्रुटियों को सुधार करवाना है, तो यहाँ पर हम उसे ऐसे अवसर प्रदान करना कि वह स्वयं उनमें सुधार करे। तो कुछ इस प्रकार के अवसर उसको उपलब्ध कराए जाएं जिससे कि वो जहाँ उसकी त्रुटियाँ हो रही है तो उनमें वो स्वयं सुधार कर सके। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर हमारा उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, उच्च प्राथमिक स्तर पर मुहावरे लोकोक्तियों के शिक्षण के संबंध में आपके लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर मुहावरे और लोकोक्तियों के शिक्षण में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या रहेगा? तो फर्स्ट है यहाँ पर मुहावरे लोकोक्तियों का वाक्य में प्रयोग करना, अधिक से अधिक मुहावरे लोकोक्तियों का प्रयोग द्वारा भाषा को अलंकारिक बनाना, संदर्भ अनुसार मुहावरे लोकोक्तियों के प्रयोग को समझना और उनका प्रयोग करना। और फोर्थ यहाँ पर है मुहावरे लोकोक्तियों के अर्थ का अर्थ समझाने का प्रयत्न। तो यहाँ पर हमारा उत्तर रहेगा ऑप्शन थर्ड, संदर्भ अनुसार मुहावरे लोकोक्तियों के प्रयोग को समझना और उनका प्रयोग करना। ऑप्शन थर्ड होगा हमारा यहाँ पर उत्तर। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थिति में आप कहेंगे कि पठन हो रहा है? तो कौन सी स्थिति में हम कह सकते हैं? तो जब अनुमान के साथ भाव ग्रहण किया जा रहा हो, तो ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर होगा हमारा सही उत्तर। चलिए अगला प्रश्न है, उच्च माध्यमिक स्तर पर Hindi भाषा की पाठ्यपुस्तक में हिंदीतर भाषाओं की रचनाओं को भी स्थान देने का मुख्य उद्देश्य है। तो हिंदीतर भाषाओं की रचनाओं को स्थान देने का मुख्य उद्देश्य जो होता है वो क्यों होता है? तो यहाँ पर हम कह सकते हैं अन्य भाषाओं के व्याकरण से परिचित कराने के लिए, अन्य भाषाओं के उत्कृष्ट साहित्य से परिचित कराने के लिए। तो यहाँ पर थर्ड है अन्य भाषाओं के रचनाकारों से परिचित कराना और अन्य भाषाओं के साथ तुलना करना। तो यहाँ पर होगा अन्य भाषाओं के उत्कृष्ट साहित्य से परिचित कराने के लिए हिंदीतर भाषाओं की रचनाओं को भी स्थान देने का उद्देश्य होता है। तो ऑप्शन सेकंड जो होगा ये यहाँ पर उत्तर बनेगा। चलिए अगला प्रश्न है, लिखना एवं पढ़ना सीखने के संदर्भ में कौन सा कथन सबसे उपयुक्त है? तो यहाँ पर सबसे उपयुक्त कथन को हमें देखना है। तो देखिए, पढ़ना सीखने की तुलना में लिखना सीखना जटिल है, और सेकंड है यहाँ पर लिखना सीखने की तुलना में पढ़ना सीखना जटिल है, और थर्ड है दोनों कौशल एक एक करके सीखे जाते हैं। फोर्थ है लिखना और पढ़ना सीखना समान रूप से अंतर संबंधित है। तो यदि देखा जाए तो ऑप्शन फोर्थ जो है ये हमारा बिल्कुल यहाँ पर सही उत्तर है, क्योंकि लिखना और पढ़ना सीखना वैसे भाषा के चारों कौशल जो होते हैं वो आपस में अंतः संबंधित होते हैं, परंतु यहाँ पर सभी कथन जो हैं वो सही हैं, पर हमें सबसे ज़्यादा उपयुक्त कौन सा है? तो हम देखते हैं कि दोनों कौशल जो होते हैं वो एक एक करके हम सीख जाते हैं, तो इसलिए कुछ जगहों पर इसका उत्तर ऑप्शन थर्ड भी बताया है, और वैसे ऑप्शन फोर्थ जो होता है ये भी हमारा यहाँ पर सही है, पर यहाँ पर उपयुक्त कथन का चयन कर रहे हैं तो इसलिए हम ऑप्शन थर्ड का यहाँ पर उत्तर लगा रहे हैं। दोनों कौशल एक एक करके सीखे जाते हैं।
पद्य, गद्य और नाटक हमारी रिक्त स्थान संवेदना को धार प्रदान करने के साथ साथ हमारे जीवन के रिक्त स्थान पहलू को भी समृद्ध करते हैं। तो देखिए यहाँ पर दो रिक्त स्थान दिए हैं और इनमें हमें चयन करना है उन दो शब्दों का जो इसमें बिल्कुल सही रूप से लागू होते हैं। तो यहाँ पर गद्य पद्य नाटक हमारी सांस्कृतिक, ऑप्शन थर्ड को देखें, सांस्कृतिक संवेदना को धार प्रदान करने के साथ साथ हमारे जीवन के साहित्यिक पहलू को भी समृद्ध करते हैं। तो यहाँ पर हमारा उत्तर होगा ऑप्शन थर्ड। चलिए अगला प्रश्न है, कोई भाषा कोई एक भाषा लिपि या लिपियों में लिखी जा सकती है, हाँ उसमें थोड़ा बहुत फेरबदल हो सकता है। तो कोई भाषा जो है वो लिपि या लिपियों में लिखी जा सकती है, तो कितनी लिपियों में? तीन, सभी, सीमित, एक। तो यह कोई भाषा जो होती है वो एक लिपि में लिखी जा सकती है, हाँ उसमें थोड़ी बहुत फेरबदल भी हो सकता है। तो ऑप्शन फर्स्ट फोर्थ यहाँ पर हमारा उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, वाणी और लेखन में मूल अंतर यह है कि लिखित भाषा रिक्त स्थान स्तर पर देखी जाती है और रिक्त स्थान होती है। तो यहाँ पर भी एक रिक्त स्थान है, तो रिक्त स्थान होती है। तो वाणी और लेखन में अंतर क्या होता है? तो ये सचेतन लिखित भाषा सचेतन स्तर पर देखी जाती है और कालबद्ध होती है। तो ऑप्शन फोर्थ यहाँ पर हमारा उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, भाषा कक्षा में समावेशी वातावरण का निर्माण करने के लिए ज़रूरी है कि, तो समावेशी कक्षा वातावरण का निर्माण करने के लिए क्या ज़रूरी हो सकता है? तो बच्चों की सभी आवश्यकताओं को पूर्ण किया जाए, सेकेंड, बच्चों को विविध दृश्य सामग्री उपलब्ध कराई जाए, या बच्चों के प्रति उदारवादी दृष्टिकोण रखा जाए, या बच्चों की विविध भाषाओं को पढ़ाया जाए। तो बच्चों को विविध भाषाओं को पढ़ाते हैं तो उससे भी समावेशी कक्षा का निर्माण हो सक होता है। तो यहाँ पर एक और विकल्प भी है, जैसे बच्चों को विविध दृश्य श्रव्य सामग्री उपलब्ध कराई जाए। तो जब हम अलग अलग प्रकार की दृश्य श्रव्य सामग्री उनको उपलब्ध कराएं तो उससे भी कक्षा के अंदर समावेशी वातावरण निर्मित हो सकता है। तो इसलिए उत्तर हमारा ऑप्शन सेकंड यहाँ पर मैं इसको लगा रहा हूँ। चलिए अगला प्रश्न है, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का सर्वाधिक संबंध है। तो उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का सर्वाधिक संबंध किससे होता है? तो वहाँ पर होता है सृजनात्मक लेखन की अनिवार्यता से। ऑप्शन थर्ड होगा यहाँ पर हमारा उत्तर।
चलिए अगला प्रश्न है, भाषा नियमों द्वारा नियंत्रित रिक्त स्थान का माध्यम भर नहीं बल्कि यह हमारी सोच को भी निर्मित करती है। तो यहाँ पर फिर एक रिक्त स्थान है और इसमें कौन सा शब्द का चयन हम कर सकते हैं? तो भाषा नियमों द्वारा नियंत्रित संप्रेषण का माध्यम भर नहीं है बल्कि हमारी सोच को भी निर्मित करती है। तो ऑप्शन थर्ड यहाँ पर हमारा उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, पूजा अपने विद्यार्थियों को पढ़ाते समय दृश्य श्रव्य सामग्री का प्रयोग करती है। तो इसका प्रमुख कारण है कि वह कक्षा के तो वह कक्षा के सभी बच्चों की रुचि का ध्यान रखती है। ऑप्शन थर्ड यहाँ पर इसका उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, कक्षा आठ के बच्चों का सतत आकलन करने में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर सबसे अधिक महत्वपूर्ण होगा भाषा प्रयोग की क्षमता। तो उनकी भाषा प्रयोग की क्षमता का आकलन देख सकते हैं हम। ऑप्शन सेकंड यहाँ पर इसका उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, बच्चे की भाषा समाज के साथ संपर्क का ही परिणाम है, यह विचार किसका है? तो यह विचार जो है यह है ऑप्शन फोर्थ वाइगोत्स्की का। यहाँ पर ऑप्शन फोर्थ इसका उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, भाषा अर्जित करने की स्थिति में बच्चे, तो देखिए भाषा अर्जित करने की जो स्थिति होती है उसमें बच्चे भाषिक नियमों को स्वाभाविक रूप से ग्रहण करते हैं, क्योंकि भाषा अर्जन जो होता है वो सहज और स्वाभाविक होता है। चलिए अगला प्रश्न है, रमेश सातवीं कक्षा में पढ़ता है और वह सामान्य बातचीत में ठीक है, लेकिन वह पढ़ते समय बार बार अटकता है, तो संभवतः वह ग्रस्त है। तो रमेश यहाँ पर ग्रस्त संभवतः हो सकता है डिसलेक्सिया से। ऑप्शन थर्ड, क्योंकि डिसलेक्सिया जो होती है ये एक पठन संबंधी विकार होता है जिसमें पढ़ने में अटकना इसका लक्षण होता है। तो ऑप्शन थर्ड यहाँ पर हमारा इसका उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, बच्चे के स्कूल की भाषा और घर पड़ोस की भाषा में रिक्त स्थान होना या होनी चाहिए। तो बच्चे के स्कूल की भाषा और घर पड़ोस की भाषा में समरूपता होना चाहिए, जिससे बच्चे को सीखने में आसानी हो, समझने में आसानी हो। तो यहाँ पर ऑप्शन सेकंड जो होगा ये हमारा उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, भाषा की पाठ्यपुस्तक में एक पाठ एकांकी के रूप में है, तो आप क्या करेंगे? तो यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट है, एकांकी में आए पात्रों के संवाद याद करवाएंगे, ऑप्शन सेकेंड है, शिक्षार्थियों से एकांकी पढ़वाने के बाद उसका मंचन करवाएंगे और एकांकी के मुख्य संवाद लिखवाएंगे या हाव भाव के साथ एकांकी पढ़कर सुनाएंगे। तो मंचन भी करवा सकते हैं, परंतु यहाँ शिक्षक के रूप में हम तो हम क्या करेंगे, तो हम हाव भाव के साथ एकांकी पढ़ करके सुनाएंगे, क्योंकि हम जैसा सुनाएंगे हाव भाव के साथ वैसा ही बच्चे फिर मंचन भी कर सकते हैं उसका। तो हमारा कार्य यहाँ पर रहेगा हाव भाव के साथ एकांकी पढ़ करके सुनाना। तो ऑप्शन फोर्थ यहाँ पर हमारा उत्तर होगा। दोस्तों ये था आज के Hindi pedagogy के तीस प्रश्न, और प्रश्न आपको कैसे लगे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और आप हमारे साथ इतने समय तक बने रहे उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. मिलते हैं जल्दी ही एक और नए वीडियो के साथ।